नमस्कार साथियों, तो आज हम लोग बात करेंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब के बारे में, ठीक है, हमारे देश के पहले राष्ट्रपति के बारे में। याद रखिए, इससे पहले हम लोग कई महान हस्तियों की बायोग्राफी पर चाहे जीवनी कह लीजिए, जीवन परिचय, उनके बारे में हम लोग जान चुके हैं। जैसे नरेंद्र मोदी हो गए, पंडित जवाहरलाल नेहरू से लेकर सभी प्रधानमंत्री हो गए, और कुछ व्यक्ति आपके जो भी महत्वपूर्ण हैं उन सभी के बारे में हम लोग जान चुके हैं। ये सभी लेक्चर आपको जीवनी या बायोग्राफी के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसी में डले हुए हैं, ठीक है। आज बात करेंगे हम लोग डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब के बारे में। देखिए इनकी ये पिक है, ये हैं राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, गणतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति, गणतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। कांग्रेस में अजात शत्रु के नाम से जाने जाने वाले देश के महान व्यक्तित्व डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद शिक्षक से राष्ट्रपति के सर्वोच्च पद पर पहुंचने वाले महान व्यक्तित्व इतिहास में अपने सरल स्वभाव के लिए जाने जाते हैं। पहले शिक्षक थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, आपके पहले शिक्षक थे। शिक्षक से लेकर इनका राष्ट्रपति तक का जो भी सफर है उसके बारे में हम लोग जानते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इनके जन्म व प्रारंभिक जीवन के बारे में। भारत के महान व्यक्तित्व एवं गणतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म 3 दिसंबर 1884 को, कब? 3 दिसंबर 1884 को ब्रिटिश भारत के बंगाल प्रेसिडेंसी के जीरादेई में हुआ था। कहाँ हुआ था? बंगाल प्रेसिडेंसी के जीरादेई में हुआ था। कब? 3 दिसंबर 1884 को। इनके पिता का नाम था महादेव सहाय, जो कि संस्कृत और फारसी के विद्वान थे। इनके पिता संस्कृत और फारसी के विद्वान थे। इनकी माता का नाम था कमलेश्वरी देवी। ये अपने माता पिता की 5 संतानों में से एक थे। इनके बड़े भाई का नाम था महेंद्र प्रसाद और इनकी 3 बहनें भी थीं। क्या थी? 3 बहनें थी। ये 5 भाई बहन थे, जिनमें 2 भाई, एक राजेंद्र प्रसाद, दूसरे महेंद्र प्रसाद, और इनकी 3 बहनें थी।
इनकी शिक्षा की बात करें हम लोग तो 5 वर्ष की छोटी अवस्था में ही इन्होंने एक मौलवी से फारसी में अपना शिक्षा प्रारंभ कर दी। इसके बाद छपरा के एक स्कूल में शिक्षा के लिए दाखिला लिया। इसके बाद इन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय प्रवेश परीक्षा में भाग लिया और उसमें प्रथम स्थान प्राप्त किया। 1902 ईस्वी में इन्होंने प्रेसिडेंसी कॉलेज कोलकाता में प्रवेश लिया। फिर 1915 में विधि में स्नातकोत्तर LLM की परीक्षा में गोल्ड मेडल हासिल किया। बाद में डॉक्टरेट की उपाधि भी हासिल की। तो इतना जान लीजिए, बहुत इंटेलिजेंट थी। 1915 में विधि स्नातकोत्तर LLM में परीक्षा में गोल्ड मेडल हासिल किया। बाद में डॉक्टरेट की उपाधि भी हासिल की। ये थी इनकी शिक्षा। अब बात करते हैं वैवाहिक जीवन की। इनका विवाह 1897 में तब कर दिया गया जब ये मात्र 13 वर्ष की अवस्था में थे। तो पहले इसी तरह की विवाह हो जाया करते थे छोटी ही उम्र में। इनका विवाह कब हुआ? 1897 में, जब ये 13 साल की अवस्था में थे और 5वीं कक्षा में पढ़ते थे। इनका जब विवाह हुआ तो ये 5वीं कक्षा में थे। इनकी पत्नी का नाम था राजवंशी देवी। क्या था? राजवंशी देवी इनकी पत्नी थी। करियर की बात करें तो विधि में स्नातकोत्तर और डॉक्टरेट करने के बाद इन्होंने वकालत का पेशा प्रारंभ किया। कुछ समय के बाद ही गांधी जी से प्रभावित होकर 1921 में, क्या हुआ? 1921 में कोलकाता विश्वविद्यालय के सीनेटर के पद से त्यागपत्र दे दिया। कब? 1921 में। ठीक है। राजनीतिक जीवन की बात करें तो चंपारण सत्याग्रह के दौरान ये गांधी जी के संपर्क में आए। कब हुआ चंपारण? 1917 में। गांधी जी से प्रभावित होकर इन्होंने भारतीय राजनीति और स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया और कांग्रेस से जुड़ गए। 1934 में कांग्रेस ने के बम्बई अधिवेशन की अध्यक्षता करने का मौका भी मिला। याद रखिए, 1934 में इन्होंने कांग्रेस के बम्बई अधिवेशन की अध्यक्षता भी की थी। बाद में 1939 में कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर मतभेद हो जाने के कारण सुभाष चंद्र बोस के बाद एक बार पुनः डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया। कब? 1939 में।
फिर आता है आपका 1942। 1942 में इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया। इन्हें गिरफ्तार कर नजरबंद कर लिया गया। 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को संविधान सभा की पहली बैठक सच्चिदानंद सिन्हा की अस्थायी अध्यक्षता में हुई थी। जैसा कि आपको पता होगा कि जो संविधान सभा की पहली बैठक थी वो सच्चिदानंद सिन्हा की अस्थायी अध्यक्ष थे, उस समय हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। उसके बाद 11 दिसंबर 1946 को, कब? 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुन लिया गया। तो संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा और स्थायी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। राष्ट्रपति पद के बात करें इनकी तो देश की आज़ादी के बाद 26 जनवरी 1950 को, कब? 26 जनवरी 1950 को जब गणतंत्र की घोषणा की गई तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति के तौर पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया और इसी दिन इन्होंने 10:24 पर राष्ट्रपति पद की शपथ ग्रहण की, 26 जनवरी 1950 को। इस दिन से देश से राजतंत्र को समाप्त कर एक नई व्यवस्था गणतंत्र की स्थापना हुई। राष्ट्रपति के तौर पर 12 वर्षों तक कार्य करने के पश्चात 1962 में इन्होंने स्वयं अवकाश लेने की घोषणा कर दी। तो याद रखिए, लगातार दो बार राष्ट्रपति रहे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, लगातार दो कार्यकाल के लिए राष्ट्रपति रहे। इस वर्ष भारत सरकार ने इन्हें भारत रत्न से नवाजे जाने की घोषणा की। ये 13 मई 1962 को तक भारत के राष्ट्रपति रहे। कब? 13 मई 1962। शपथ कब ली थी? 26 जनवरी 1950 से 13 मई 1962 तक भारत के राष्ट्रपति रहे। अब तक के राष्ट्रपतियों में राजेंद्र प्रसाद ही एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति हैं जो दो कार्यकाल तक राष्ट्रपति रहे हैं। इनकी मृत्यु या निधन की बात करें तो 28 फरवरी 1963 को, 28 फरवरी 1963 को बिहार राज्य की राजधानी पटना में सदाकत आश्रम में इनका निधन हुआ। कब हुआ? 28 फरवरी 1963 को। इनका समाधि स्थल महाप्रयाग घाट है। पटना स्थित बिहार विद्यापीठ को इनके मरणोपरांत राजेंद्र प्रसाद संग्रहालय बना दिया गया। तो ये थे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आगे हम लोग बात करेंगे अपने दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बारे में, ठीक है।